दोस्तो शारदिय नवरात्री 2019 का आगमन आज से ठीक सात्वे दिन होने जा रहा है शक्ति पूजा के नवरुपो को समर्पित ये नव दिवसी अपरवर 29 सितंबर को शुरू होगा जो 7 अक्टुबर 2019 तक चलेगा 29 सितंबर को नवरात्री का पहला दिन होगा इस दिन गट स्थापना एवं कले स्थापना और पंडालों में सजनेवरी मात दुर्गा की मूर्तियों की स्थापना होगी इस बार लोगों को कले स्थापना के लिए परियाप्त समय मिलेगा क्योंकि प्रतिपता थी 29 सितंबर को रात्री 10 बज़े तक है ऐसे में लोग 29 सितंबर की सुबह से लेकर देर शाम तक आराम से कले स्थापना कर सकते हैं नवरात्र की ये 9 दिन काफी शुबह माने जाते हैं इसलिए इनकी शुदता की लिहाद से शास्त्रों में कुछ खास नियम बताय गए है नवरात्री वरत की नियम की पालना करके हम देवी मा को प्रसन कर सकते हैं और उनके परमभक्त बन सकते हैं चलिए जानते हैं आखिर नवरात्र की 9 दिन कौन सी नियमों का पालन करना चाहिए नवरात्र में भूल से भी ना करें ये दसकार ये पहले बात है शेविंग, नवरात्र के नव दिन यदे आप रत रखते हैं और पूजा करते हैं तो शेविंग करना आपके लिए वर्जित है यानि नवरात्र के नव दिनों में दाडे मुझ कटवाना पाप माना जाता है ऐसा करने से देविमा घर में कभी वास नहीं करती दूसरी बात है नाखुन काटना नाखुन काटना इनसानों के अच्छे आदोतों में से एक है लेकिन नवरात्री के 9 दिनों में नाखुन काटना वर्जित है इसे धनकी हानी होती है और शारिक परिशानिया भी आ सकती है तीसरी बात है खाली घर यदे आपने नवरात्री के लिए कलेशेवा मुर्ति की स्थापना की है तो इस भीज घर को अकेला नहीं चोड़ना चाहिए कलेश थापना की है तो घर में कोई न कोई महिला आवश रहे साथी घर को रोज साफ रखना चाहिए और मकड़ी की जाले दिखे तो उसे तुरंत हटा दे ये बहुत बुरा प्रभाव डालते है चोटी बात है खान पान नव दिनों की संत्राल में आपको लेसुन प्याज जैसे चीजों को खाने से परेज करना चाहिए साथी नौन वेज बिलकुल भी नहीं खाना चाहिए ऐसे में सात्विक भोजन का सेवन आपके लिए भेतर साबित होगा कुछ लोग मास का सेवन करते होंगे लेकिन गलती से भी नौ दिनों में मास खाने का प्रयास ना करे और नहीं ऐसा करने के बारे में सोचे इससे मादुर्गा भोती क्रोधित हो जाएगी पाची बाते चमड़े से बनी चीजे यदि आपने नौरात्रिका वरत रखा है तो इस भीच आप बैड चपल या चमड़े से बनी किसे भी वस्तो को ना पहने बेजुबान जानौरों को मार कर बनाए जाती है चमड़े की च करते हैं और उनी की इच्छा पूर्ती करते हैं चटी बात एक काले कपड़े नवरात्री लाल चुनर और गुलाल का त्योहार है ऐसे में काले रंग के कपड़े पहनना आशुब माना जाता है काला रंग अंधकार को दर्शाता है इसलिए नवरात्री में इसे ना पहने पारण करे तबी देवीमा की करपा आप पर हो सकती है आठ वात है धुमरपान एवं शराभ है वर्जित नवरात्री के नव दिन काफी शुब माने जाते है ऐसे में इन दिनों धुमरपान और शराभ फिना वर्जित माना गया है इन नव दिनों में केवल शुबकारे करने चाहिए जैसे कि दान धर्म करना या लोगों की मदद करना शराप पर पैसे लुटाने से अच्छा है कि कि किसी भूके को रोटी खिला दो इससे देवी माँ जल्दी प्रसन हो जाएगी नवी बात है ब्रह्मचारिय नवरात्री में एक बात का विशेश ध्यान सभी को रखना चाहिए यदिया परत कर रहे हैं या ना कर रहे हैं लेकिन इन नौ दिनों में हर विक्ति को ब्रह्मचारिय का पालन करना चाहिए नवरात्र के दिनों में शारिक समन ना बनाए और ना ही किसी पराइस्त्री के प्रती मन में दुशित विचार आने दे दुसी बात है मासिक धर्म यदियाब के मासिक धर्म का दोर चल रहा हैं तो इन दिनों आप पूजन नहीं कर सकते कभी भी जमीन पर बैटकर या खड़ा होकर मां की पूजन आ करें बलकि आसन बिचाकर उस पर बैटकर ही पूजन एक करें और ध्यान रहे कि आसन हमेशा ही ज्यूतिया उनका होना चाहिए नवरात्र की समय दिवी मां को भोल सी बितुल सी और दुरुआरपित ना करें तो दोस्ते ही थे वो दसकारिय जो नौरात्री के नवदिन नहीं करने चाहिए इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताके आप और भी जानकारी वाले वीडियो देख सके धन्यवाद कमेंड में जय दुर्ग कमा जुर्लिके धन्यवाद